पूर्व वीडियो में हमने कबीर के व्यक्तित्व के बारे में चर्चा की थी। अब हम कबीर की कविता में रहस्यवाद पर चर्चा करेंगे, क्योंकि कबीर के लिए कहा जाता है कि कबीर रहस्यवादी कवियों में कबीर का आसन सबसे ऊँचा है। इस विषय में हम बात करते हैं कब और कबीर के काव्य में रहस्यवाद जो है विभिन्न रूपों में चित्रित हुआ है, इस पर चर्चा करेंगे। मानव ने जब इस विश्व के विस्तृत प्रांगण में अपने नेत्र खोले तो उसने फूलों को खिलते, मुस्कुराते, भंवरों को गुनगुनाते, पक्षियों की चहचहाते, नदियों को कलकल करके बहते और आकाश में सहस्त्रों नक्षत्रों को दमकते हुए देखा तो वह कौतूहल और जिज्ञासा से आविर्भूत हो उठा। तब अपनी बुद्धि और ज्ञान के द्वारा इस रहस्यमयी पहेली की इस संपूर्ण संसार का नियामक कौन है को सुलझाने का प्रयत्न किया और वह असफल ही रहा। वह यह न जान सका कि इस संसार का निर्माता एवं संचालक कौन है। फलस्वरूप वह अज्ञात शक्ति के प्रति आकर्षित हुआ। कवि जयशंकर जयशंकर प्रसाद की लेखनी पर देखिए। सिर नीचा कर किसकी सत्ता, सिर नीचा कर किसकी सत्ता, सब करते स्वीकार यहाँ, सदा मौन हो प्रवचन करते किसका वह अस्तित्व कहाँ। अब हम रहस्यवाद का अर्थ जानते हैं। रहस्यवाद का अर्थ स्पष्ट करने के लिए समय समय पर अनेक विद्वानों ने परिभाषाएँ प्रस्तुत की। हिंदी साहित्य के विख्यात आलोचक आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा, ज्ञान के क्षेत्र में जिसे अद्वैतवाद कहते हैं, भावना के क्षेत्र में वही रहस्यवाद कहलाता है। इसी प्रकार से मुंशी राम शर्मा के अनुसार रहस्यवाद साहित्यिक धारणाओं और मान्यताओं के अनुसार उस मन मनः प्रवृत्ति का प्रकाशन है जो अव्यक्त और सर्वव्यापी ब्रह्मवाद से परिचित होने के लिए प्रयास करती है। वह प्रवृत्ति मन का गुण है। इसका प्रकाशन काव्य में होता है। डॉक्टर गोविंद त्रिगुणायत के मत से रहस्यवाद ब्रह्म के आध्यात्मिक स्वरूप से आत्मा की भावात्मक ऐक्यानुभूति के इतिहास का ही प्रकाशन है। और जयशंकर प्रसाद जी कहते हैं, काव्य में आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति की मुख्य धारा का नाम ही रहस्यवाद है। अब उपरोक्त परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि असीम सत्ता के विषय में कवि के हृदय में जो जिज्ञासा और चिंतन का भाव होता है, उसे सब कवि लेखनी के द्वारा अभिव्यक्त करते हैं।
तब वह साहित्य में रहस्यवाद के नाम से जाना जाता है। दूसरे शब्दों में रहस्यवाद कवि की एक ऐसी साहित्यिक अभिव्यक्ति है कि जिसमें वह परम सत्ता के विषय में अपने विचारों को सीधी सरल भाषा में प्रस्तुत न करके एक नई भाषा में अंकित करता है। रहस्यवाद के विषय में रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है कि रहस्यवाद दो प्रकार के होते हैं, एक साधनात्मक रहस्यवाद और एक भावनात्मक रहस्यवाद। शुक्ल जी का कहना है कि जिस प्रकार रहस्य का आधार योग है वह साधनात्मक है और जिस, जिसका आधार भक्ति या प्रेम है वह भावात्मक है। कबीर के रहस्यवाद पर हम चर्चा करते हैं। जिस प्रकार से कबीर की दार्शनिक विचारधारा पर विविध संप्रदायों और विचारधाराओं का प्रभाव परिलक्षित होता है, उसी प्रकार उनके रहस्यवाद पर भारतीय अद्वैतवाद, सूफी मत और हठयोग का प्रभाव भी देखा जा सकता है। इस संबंध में गोविंद त्रिगुणायत के विचार पर दृष्टिपात करते हैं। कहीं पर उनमें सूफियों के प्रेम का निरूपण मिलता है, कहीं पर हठ योगियों के पारिभाषिक शब्दों एवं प्रक्रियाओं का रहस्यात्मक वर्णन है। कहीं वे सिद्धों की संध्या भाषा की शैली का अनुकरण करते हैं और कहीं उपनिषदों के ढंग पर रहस्यात्मक शैली तत्व का प्रतिपादन। इस प्रकार कबीर के रहस्यवाद पर विभिन्न विचारधाराओं का प्रभाव परिलक्षित होता है। हिंदी साहित्य में कबीर अद्वितीय रहस्यवादी कवि माने जाते हैं। श्याम सुंदर दास उन्हें शुद्ध रहस्यवादी कवि मानते हैं। उन्होंने लिखा है कि रहस्यवादी कवियों में कबीर का आसन सबसे ऊंचा है। शुद्ध रहस्यवाद केवल उन्हीं का है। श्याम सुंदर दास जी के ऐसा लिखने का कारण यह भी है कि कबीर ने रहस्यवाद के क्षेत्र में अपनी अद्भुत प्रतिभा से अनेक प्रकार के प्रयोग किए, इसीलिए उनकी कविता में रहस्यवाद के अनेक रूप दृष्टिगोचर होते हैं। उनके काव्य में रहस्यवाद के रूपों का एक संक्षिप्त परिचय हम यहाँ देखते हैं कि रामचंद्र शुक्ल साधनात्मक रहस्यवाद। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार कबीर के काव्य में साधनात्मक या यौगिक रहस्यवाद के दर्शन होते हैं। उन्होंने परम सत्ता से साक्षात्कार करने के लिए अनेक हठयोगी साधनाओं का आश्रय लिया है। इसीलिए उनके रहस्यवाद में भावना की मधुरता के स्थान पर नीरसता और जटिलता के दर्शन होते हैं। कबीर ने षटचक्र, कुंडलिनी, कंवल, ब्रह्मरंध्र, चंद्रमा, इड़ा, अमृत आदि का अंकन किया है। और <clears throat> कबीर के इस रहस्यवाद का एक छोटा सा उदाहरण देखिए। अष्टदल कमल निवासिया चहुको फेर मिलाई रे, रहूँ मैं बीच समाधिया तहाँ काल न पास आई रे। अष्ट कमल दल भीतरा तहाँ श्री रंग को, कोली कराई रे, सतगुरु मिले तो पाइए नाही तो जन्म अकारत जाइए। इस प्रकार कबीर अपने प्रियतम परम सत्ता का आह्वान विविध हठयोगी साधनाओं के आधार पर करते हैं। साधनात्मक रहस्यवाद में कबीर सिद्धों और नाथपंथियों से प्रभावित हैं। कबीर के रहस्यवाद में कहीं कहीं अनहद सुनाई पड़ता है और कहीं गगन घंटा का गहराना भी सुनाई पड़ता है। कबीर ने कहीं कहीं पर अपने इस साधनात्मक रहस्यवाद को भक्ति और प्रेम का पुट देकर सरस और मधुर भी बना दिया है। जैसे मन के मोहन बेठुला यह मन लागी तो ही रे, चरण कमन चरण कमल मन मानिया और न भाले मोही रे। इस प्रकार का इस प्रकार कबीर का साधनात्मक रहस्यवाद नीरस और शुष्क होते हुए भी सरस और मधुर है। अभिव्यक्ति मूलक रहस्यवाद पर चर्चा करते हैं। कबीर की उलट उलट बासियों में अभिव्यक्ति मूलक रहस्यवाद के दर्शन होते हैं। यही कारण है कि कबीर ने सामान्य सी बातों को भी अपनी अभिव्यक्ति चातुरी से ऐसे ढंग से प्रकट किया है जिससे कि वह रहस्यमय बन गई हैं। इस रहस्यवाद की विषय शैली और दोनों ही दुरूह और क्लिष्ट हैं। इस रहस्यवाद की अभिव्यक्ति सिद्ध और योगियों की संध्या भाषा के माध्यम से की गई है। आज का पाठक इसे समझने में असमर्थ है। इस रहस्यवाद का एक उदाहरण देखिए। मूसा, मूसा फंसा बाबी में लारे सपाठी धाई, उलटी मुँह से सापाण गिली यहो अचरज भाई। अब हम देखते हैं भावात्मक रहस्यवाद। कबीर के काव्य में भावात्मक रहस्यवाद को सर्वोत्कृष्ट उदाहरण देखने को मिलते हैं। जैसे इसमें जीवात्मा अपने प्रीतम के प्रेम में तड़पती है, तब साधक जीवात्मा को परमात्मा तक पहुँचाने के लिए गुरु की आवश्यकता होती है। गुरु की कृपा से वह जीवात्मा परमात्मा से साक्षात्कार करने में समर्थ होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि गुरु ही साधक को ब्रह्म तक पहुँचाने का मार्ग दिखाता है, तभी आत्मा का प्रिय ब्रह्म से परिचय होता है और तत्पश्चात आत्मा विरहावस्था से मुक्त होकर अपने प्रियतम परमात्मा में उसी प्रकार एकाकार हो जाती है जिस प्रकार पानी पानी में मिलकर एकाकार हो जाता है।
कबीर की आत्मा अपने प्रीतम के विरह में अत्यंत व्यथित होती है और उसके विरह में क्रौच पक्षी की की तरह दग्ध और व्याकुल है। जैसे रायु रूनो विरहनो ज्यों बच्चों कुकुंज, कबीर अंतर प्रजलिया प्रगटा विरहा पुंज। इसी प्रकार से विरह जलाई मैं जलूं, जलती जल हरि जाऊँ, मैं देखा जल हरि जलें संतो कहाँ बुझाऊं। कबीर की आत्मा की विरह वेदना असह्य हो गई। इस वेदना को केवल दो ही जान सकते हैं, जो विरह वेदना से व्यथित है आत्मा, जिसके वियोग में आत्मा तड़फ रही है वह है परमात्मा। इस प्रकार से कबीर की आत्मा प्रिय के दर्शन करना चाहती है। आत्मा अपने प्रिय दर्शन के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाती है। कबीर की आत्मा समस्त शरीर को दीपक बनाकर अपने प्राणों की बत्ती डालकर तेल के समान रक्त डालकर अपने प्रिय के दर्शन के लिए तैयार हो जाती है। इन तन दीवा करूँ बाती मेल्यूं जीव, लोही सींचो तेल ज्यूं कब मुख देखो पीयू। कबीर ने आत्मा और परमात्मा के प्रेम, विरह और मिलन का विविध रूपों में चित्रण करके सह्यावस्था का चित्रण किया है। अब कबीर के आ, कबीर ने आ, कुछ पारिभाषिक शब्दों में रहस्यवाद को व्यक्त किया है। कबीर ने जहाँ अपने भावात्मक रहस्यवाद में प्रेम की मंदाकिनी प्रवाहित की है, वहाँ हठयोगियों और सिद्धों के पारिभाषिक शब्दों का प्रयोग करते हुए जटिल एवं नीरस रहस्यवाद की भी सृष्टि की है। कबीर ने हठयोगियों और सिद्धों के षटचक्र, दस दरवाजे, चौदह चंदा, सोलह पवन, चौंसठ दिए आदि शब्दों का प्रयोग किया है। कबीर का रहस्यवाद हिंदी की अमूल्य निधि है। उनकी अपनी विशिष्ट विशेषताएँ हैं। श्याम सुंदर दास और त्रिगुणायन ने उनके रहस्यवाद की मुक्त कंठ से प्रशंसा की है और कबीर के रहस्यवाद की उन्होंने प्रमुख विशेषताएँ यहाँ पर बताई हैं, जैसे प्रेम की तीव्रता। कबीर के रहस्यवाद में सूफियों की सी प्रेम तत्व की तीव्रता है। जिज्ञासा का भाव, रहस्यवाद जिज्ञासा की नींव पर खड़ा है। कबीर के रहस्यवाद में जिज्ञासा तत्व पूर्ण रूप से दिखाई देता है। उन्हें यह जिज्ञासा है कि परमात्मा कैसा है और कहाँ है। चेतना रहस्यवाद में साधक को सदैव जागृत रहने के लिए बताया गया है। यदि वह चेतनाहीन हो गया है तो परम ब्रह्म से कोई संबंध नहीं रहता है। इसीलिए कबीरदास जी ने सदैव जागृत रहने का प्रयत्न किया है। मन रे जागत रहिए भाई, गाफिल होई वस्तु मत खोवे, चोर घुसे घर जाई।
बुद्धि और भावना का समन्वय कबीर के रहस्यवाद का एक गुण यह भी है कि उसमें बुद्धि और हृदय दोनों का समन्वय दृष्टिगोचर होता है। महत्व प्रदर्शन कबीर ने अपने रहस्यवाद में अव्यक्त सत्ता की श्रेष्ठता, गुरुता और महत्ता पर बल दिया है। रहस्यवाद के विभिन्न प्रकार कबीर के काव्य में दृष्टिगोचर होते हैं। विरह का भाव है, कबीर के रहस्यवाद में सबसे प्रमुख विशेषता है विरह की प्रधानता। वे विरह से हीन हृदय को शमशान मानते हैं, कहते हैं, विरहा विरहा मत कहो, विरहा है सुल्तान, जाघट विरह न संचरे, सौघट जान मसान। भारतीय और विदेशी प्रेम पद्धतियों का समन्वय भी उनके काव्य में मिलता है। कबीर के रहस्यवाद की विशेषता यह भी है कि उसमें भारतीय और विदेशी प्रेम पद्धतियों का समन्वय दृष्टिगोचर होता है। इस विषय में डॉक्टर द्वारिका प्रसाद सक्सेना जी कहते हैं, कबीर के रहस्यवाद में भारतीय एवं विदेशी दोनों प्रेम पद्धतियों का समावेश होने के कारण एक ओर वेदांत के अद्वैतवाद के दर्शन होते हैं तो दूसरी ओर ईसाई संतों और सूफी रहस्यवादियों की भांति आत्मा और परमात्मा का मिलन पति पत्नी के रूप में भी दृष्टिगोचर होता है। अतः उक्त विवेचन के आधार पर निर्विवाद रूप से हम कह सकते हैं, कबीर का रहस्यवाद हिंदी साहित्य में अपना विशिष्ट स्थान रखता है।